अस्सलाम वालेकुम, I am Dr Ana, physiotherapist. आज का जो मेरा respiratory series का थर्ड टॉपिक है उसका नाम है auscultation of lungs. Auscultation of lungs में आ, मैं ऑस्कल्टेशन के कुछ पॉइंट्स बताऊंगी, anterior and posterior both side. और उसके अलावा मैंने कोशिश की है कि मैं एक पिक्चर ड्रॉ कर सकूं पेशेंट पे, ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके कि कौन-कौन से वो पॉइंट्स हैं जिसके थ्रू हम ऑस्कल्टेशन कर सकते हैं। वैसे बहुत सारे मेथड होते हैं ऑस्कल्टेशन के, बहुत सारे लोग जी पैटर्न से करते हैं, कुछ लोग जिग जैग से करते हैं, कुछ एस पैटर्न से करते हैं। तो मैंने ये एक टू द पॉइंट डिस्कस किया है जो कुछ सिर्फ इसमें पॉइंट्स हैं। तो हमें कौन से पॉइंट्स का ख्याल रखना है? सबसे पहले आप ये देख रहे हैं कि दो लाइंस बनी हुई हैं, जो क्लेविकल है जिसे हम राइट और लेफ्ट साइड पे जो क्लेविकल बना हुआ है, क्लेविकल के दरमियान में ये नॉच है, ठीक है, ट्रैकियल नॉच भी इसे कहते हैं। ये नॉच बनी हुई है जो दोनों के दरमियान में होती है। और उसके बाद क्लेविकल के ऊपर का जो ये पार्ट दिया हुआ है इसे हम कहते हैं apex of the lungs. Lungs का ये एपेक्स बनाया गया है। और उसके बाद जो सेकंड पे आ, जो पॉइंट आता है हमारा वो आता है सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस पे आ, जो पॉइंट आता है वो हमारा upper lobe of the lungs होता है। उसके बाद हमारे पास जो थर्ड इंटरकॉस्टल स्पेस है उसके अंदर भी हमारे जो राइट और लेफ़्ट साइड का लंग है उसमें अपर लोब आता है। तो लेकिन जो ये जो फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस है उसमें जो हमारा लेफ़्ट साइड का जो लंग है उसमें हमारे पास अपर लोब ही मेंशन होता है जो फोर्थ में है, क्योंकि वो थोड़ा बड़ा है और उसमें जो है अपर लोब और लोअर लोब जो है दो सिर्फ लोब होते हैं लंग में, जो हमारा लेफ्ट है। जो हमारा राइट है उसके अंदर फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में मिडल लोब आ जाता है। इस वजह से ये चीज़ याद रखना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद हमारे पास जो सिक्स इंटरकॉस्टल स्पेस है वो दोनों साइड के जो लंग्स हैं उनका लोअर लोब आता है। देन हमारे पास आता है पोस्टीरियर लोब। जो पोस्टीरियर लोब है उसकी जो शोल्डर ब्लेड है यानी कि जो स्कैपुला है, स्कैपुला के सुपीरियर साइड पे, क्योंकि हम ऑस्कल्टेशन में कभी भी बोन के ऊपर रख के जो है ऑस्कल्टेशन नहीं करते तो इससे जो है हमें साउंड नहीं सुनाई देती। तो आपने क्या करना है, स्कैपुला के ऊपर वाली साइड पे जो बॉर्डर है स्कैपुला का वहाँ रखना है। तो दोनों साइड पे आपने पहला पॉइंट ये होगा। और उसके बाद जो अपर लोब है पोस्टीरियर साइड का लंग के, तो वो सी सेवन से टी थ्री तक होते हैं। और उसके बाद जो है हमारा जो लोअर लोब होता है वो टी थ्री से टी टेन तक होता है। तो ज़्यादातर हम लोग ये अपर और लोअर को ही यहाँ पे देख रहे होते हैं।
तो चलें जो प्रैक्टिकल है किस किस पॉइंट पे आपने ऑस्कल्टेशन करनी है कैसे, तो वो हम करते हैं। तो सबसे पहले जो कुछ चीज़ों का हमने ख्याल रखना है ऑस्कल्टेशन में वो क्या है कि हाइजीन का ख्याल रखना है। दूसरा हमारे जो आ, हमने ये देखना है कि पेशेंट की स्किन पे कोई एलर्जी ना हो, तो उस वक्त हमने ऑस्कल्टेशन नहीं करनी है। और उसके बाद आपने शर्ट रिमूव अगर आप करके करेंगे तो ज़्यादा अच्छा अच्छे से ऑस्कल्टेशन कर पाएंगे और रिस्ट्रिक्शंस नहीं होती उसमें। उसके बाद जो पॉइंट है वो ये है कि आपके हाथ कोल्ड ना हो और उसके अलावा जो Stethoscope आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो भी कोल्ड ना हो, उसको भी थोड़ा जो है हाथ से रब करके सही कर लें, टेम्परेचर उनका नॉर्मल कर लें ताकि पेशेंट को इरिटेट नहीं करे। तो इन सारी चीज़ों का ख्याल रखना है, पेशेंट को सिटिंग पोजीशन में लेके आना है ताकि प्रॉपर तरीके से ऑस्कल्टेशन हो सके, पेशेंट रेस्ट में हो। तो सबसे पहले जो पॉइंट हम डिस्कस करते हैं वो हमेशा पैटर्न से होने चाहिए, यानी कि अगर हमने राइट साइड से स्टार्ट किया है तो लेफ़्ट लोब पे पहले हम कंपेयर करेंगे और इसी तरीके से हम नीचे आएंगे। तो सबसे पहले हमने पेशेंट को कहना है कि जब भी ऑस्कल्टेशन हम करें तो आपने इनहेल करना है और एक्सहेल करना है।